मुझे पता है कि तुम एक्जाइमस में 100 में से 100 नूमबर लाना चाहते हो लेकिन तुम्हें खुद नहीं लगता कि तुम ला सकते हो मुझे पता है कि तुम्हारा सपना है टॉपर बनना लेकिन तुम्हें खुद नहीं लगता कि तुम टॉपर बन सकते हो मुझे पता है यार कि तुम दिन के 18-18 घंटा पढ़ना चाहते हो लेकिन तुम्हें खुद नहीं लगता कि तुम पढ़ पाऊगी तो मेरा भाई तुम इस वीडियो को बस लास लेक देखते जाओ इस वीडियो मैं ऐसे पास टिप्स देने वाला हूँ जिसे अपलाई करने के बाद 100 क्या अगर 100 से भी जादा लाना होगा ना तो आई करेंटिड तुम ला सकते हो बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ इलोन मस्क, बिल गेट्स, वारन बुफेट, डक्टर एपीज अब्दोल क्लाइन, मुकेस अमबानी ये ऐसे लोग है ना जिनके जैसा पूरा दुनिया बुनना चाहता है ये ऐसे लोग है ना जिनकी मुट्टी में पुरी दुनिया है सर्फ कहने के लिए नहीं सच में है ये ऐसे लोग है ना जो पुरी दुनिया को इधर चे उदर हिला सकते हैं सर्फ कहने के लिए नहीं सच में ये वह लोग हैं जो पुरी दुनिया पर राज करते हैं लेकिन एक इंट्रेस्टिंग बात बताओ में तुमें ये भी एक नॉर्मल इंसानी यार बिल्कुल हमारे तरह लेकिन ये लोग इतना रीच इतना सुपर सक्सरफूल पाउरफूल इंसान कैसे बन गए ये लोग कैसे पुरी दुनिया से हट के सोचे और इतिहास रच दिये सब एक रीजन है और वो है ये लोग बस सोच लिए कि मुझे दुनिया का सबसे अमीर इंसान सबसे पाउरफूल इंसान बनना है टाइम लगा लेकिन आज बन के बैठ है मेरा भाई इंसान की सोची डिसाइड करती है कि उसे क्या बनना है कहा जाना है और कैसे रहना है अगर तुम्हे भी सो में से सो नमबर लाना है तो बस अपने अंदर गाट बांद लो चाहे जो कुछ भी हो जाए मुझे सो में से सो नमबर लाने है तो लाने है चाहे कुछ भी हो जाए दुनिया इदर के उदर के उना हो जाए बस लाने है तो लाने है अगर तुम्हें भी टॉपर बनना है तो अपने आपको दो थपड़ मार और बोल जाये कुछ भी हो जाये मुझे टॉपर बनना है तो बनना है कैसे बनना है बताता हूँ पुरे 24 गंटे में तुम्हारा एक एक सिगंट कहा जा रहा है बिल्कुल अच्छे से एनलाईज करो पढ़ाई के लावा जितना भी टाइम कहीं फालतू कामे में जा रहा है जैसे दोस्तों साथ घुमना फिरना सोसल मेडिया पे टाइम वेस्ट करना ये सारे चंगुल से अप अपने आपको जितना खाली रख सकते हो रखो तब ही तुम अपने सपनों पे अपने गोल पे अपने पढ़ाई पे फोकस कर पाओगे अगर सच में सो में सा सो नमबर लाने है ना टॉपर बनना चाहते हो ना तो पिछले 10 साल का कोर्शन पेपर निकालो और पढ़ जाओ एक्जामस में जो भी कोर्शन आएंगे या आते हैं सब उसी से आते हैं और हर टॉपर का टॉपर बनने का सिग्रेट यही होता है कि प्रिवियस एयर के कोर्शन पेपर को पढ़ना बिल्कुल नहीं भूलते हैं वो प्रिवियस एयर के कोर्शन पेपर को पढ़ो उसी से इंपोर्टेंट कोर्शन के बारे में पता चलेगा अब इंपोर्टेंट कोर्शन मिल गए तो हर कोर्शन के कोंसेप्ट को समझने की कोशिस करो और फिर खुद से उसे रफ पर राइट करो मिन्स जो भी इंपोर्टेंट टॉपिक्स है चैप्टर्स है उसे पहले अच्छे से पढ़ो बिल्कुल अच्छे से पॉइंट नमबर फाइफ फोकस अन योर सेल्फ मेर भाई तुम हिल्दी रहोगे फिट रहोगे तब तो पढ़ पाओगे न ऐसा नहीं है कि तुम्हें बहुत तेस फीवर लगा हुआ है और तुम मस्त बैट के पढ़ रहे हो सबसे पहले तुम अच्छे खाने पे फोकस करो, हिल्दी चीजे खाओ और अपने आपको अपने बॉड़ी को पाओफूल बनाने के लिए एक्सरसाइज करो मतलब यह मॉस्ट इंपोर्टेंट काम है यार ब्रदर तुम इन पाचों पॉइंट को अच्छे से अप्लाई करो और आई गरेंटेड 100 आउट अफंडेड कहीं नहीं जाने वाले हैं ट्रस्ट मी जब तक तुम खुद से चीट ना कर लो अल दे बेस्ट एंड सब्सक्राइब करके ही जाना बाई